हेलो दोस्तों, मैं हूं दीपक ALP, स्वागत है आपका Deepak Edtech में। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि RRB NTPC का जो pshyco test है उसमें t-score-42 कैसे आएगा। देखिए, मैं भी ALP का pshyco test दे, दे चुका हूं और मैं क्वालिफाई कर गया था क्योंकि हर एक में मेरा जो t-score है वो 42 से अधिक था। तो जो RRB NTPC का जो pshyco test होता है इसमें भी 5 टेस्ट होते हैं और प्रत्येक टेस्ट में आपका t-score-42 से अधिक होना चाहिए। ऐसे ही ALP में भी था। तो t-score-42 कैसे आएगा, तो आपको ज़्यादा सोचना नहीं है। जो t-score कैलकुलेट करने का फार्मूला दिया हुआ है आपके नोटिफिकेशन में वो बहुत ही जटिल है, उसके बारे में ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। मैं आपको बता देता हूँ कि आपका t-score-42 कब आएगा। यदि आपका जो मार्क्स है किसी भी pshyco test में आपका जो मार्क्स है वो आपका अपने साथ बैठने वाले कैंडिडेट, मतलब आपके शिफ्ट में जितने भी कैंडिडेट एग्जाम देंगे, pshyco test देंगे, उनसे अधिक है। यदि आपका मार्क्स एवरेज मार्क्स उनका निकाला जाएगा, मान लीजिए कि आपके शिफ्ट में 10,000 कैंडिडेट बैठे हैं, सबका मार्क्स आया और उनका जो एवरेज नंबर निकाला जाएगा, एवरेज कितना आ रहा है, उससे अधिक यदि आपका रहता है तो आपका t-score 50 से ऊपर रहेगा। यदि t-score उनके एवरेज के, यदि आपका स्कोर उनके एवरेज के बराबर रहता है, आप जितना नंबर पाएंगे वो एवरेज जो नंबर पाए हैं लड़के उसके बराबर रहता है तो आपका t-score 50 नंबर रहेगा। यदि एवरेज मार्क्स से 1 या 2 3 नंबर आपका कम रहता है फिर भी आपका t-score 42 प्लस रहेगा। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि आप अपने साथ बैठने वाले कैंडिडेट से जो एवरेज उनका स्कोर है उससे अधिक है, मतलब आप एवरेज स्टूडेंट से थोड़ा सा भी आगे हैं तो आपका t-score 42 आ जाएगा। मतलब अपने साथ बैठने वाले जो भी कैंडिडेट हैं उसमें जो एवरेज कैंडिडेट होंगे उनसे यदि आप अधिक नंबर लाते हैं तो आपका t-score 42 हो जाएगा। तो बस आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको प्रैक्टिस अच्छे से करना है, गलतियाँ कम करना है। इसमें माइनस मार्किंग नहीं है, फिर भी गलतियाँ कम करना है। ये मत सोचिएगा निगेटिव मार्किंग नहीं है तो गलती हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं, जल्दीबाजी के चक्कर में गलती नहीं करना है। बस आपको ध्यान रखना है, गलती कम से कम करना है, करना ही नहीं है पहली बात तो। ज़्यादा से ज़्यादा गलती एक या दो क्वेश्चन करना है एक बैटरी टेस्ट में। तो यदि आप ऐसा करते हैं, एवरेज जो मार्क्स आएगा कैंडिडेट का उससे अधिक आपका नंबर रहता है तो आप t-score 42 लाएंगे। तो इसमें सबसे पॉजिटिव पॉइंट ये है कि जो बैटरी टेस्ट थोड़ा टफ आएगा वो सबके लिए टफ होगा, जो ईजी आएगा वो सबके लिए ईजी होगा, क्योंकि आपको एवरेज से थोड़ा सा ज़्यादा नंबर लाना है या एवरेज के बराबर नंबर लाना है, तो आपका t-score 42 आराम से हो जाएगा। तो बस यही है, इतना समझना है कि आप अपने साथ बैठने वाले जो कैंडिडेट हैं उनके एवरेज से भी अधिक रहेंगे, एवरेज रहेंगे या एवरेज से अधिक रहेंगे तब भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा pshyco test में। तो इसका टेंशन नहीं लेना है। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।